Hello friends, welcome to YouTube channel PCS Baba. आपने थंबनेल देख के जान ही लिया हो कि आज का वीडियो बेसिकली उन लोगों के लिए है जिनका यूपी पीसीएस जिसका EXAM कल हुआ था उसके प्रीलिम्स में 80 से भी कम क्वेश्चन सही हुए हैं और उनके सिलेक्शन के चांसेस बिल्कुल नहीं है प्रीलिम्स में। तो वे बहुत ही डिप्रेस्ड हैं, टेंशन में हैं, स्ट्रेस में हैं कि आगे क्या करें। तो देखो, अब रोने धोने से कोई काम चलने वाला है नहीं, क्योंकि अगर आप एक सप्ताह, दस दिन, एक महीना उस तरह अगर बर्बाद कर देते हो तो उतने ही कम टाइम में बाकी जो पार्टिसिपेंट है वो बहुत आगे निकल जाएंगे, क्योंकि दौड़ बहुत ही स्पीड में हो रही है और हर साल नए नए पार्टिसिपेंट जुट रहे हैं। अब देखोगे फॉर्म जो एक डेढ़ लाख दो लाख डलाते थे, अब छः लाख सात लाख डला रहे फॉर्म। इसलिए अपना स्ट्रेटजी अब ये होना चाहिए। क्या होना चाहिए? सबसे पहले तो देखो कि और कोई एग्जामिनेशन दिया आपने, जैसे अगर सीडीपीओ दिया है उसका भी आपने मिला ही लिया होगा ऑफिशियल की से, तो देख लो आप कट ऑफ के आसपास हो तो उसकी तैयारी में लग जाओ। अगर आपने सीडीपीओ दिया उसमें भी नहीं हुआ, यूपीपीसीएस में भी नहीं हुआ, बीपीएससी का तो EXAM कैंसिल ही हो गया था, तो अब आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए? तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि तीनों के पेपर उठा लो, अगर तीनों के EXAM दिए हो, एक दिन ले लो पूरा का पूरा, तीनों का जो ऑथेंटिक वेबसाइट है, ऑथेंटिक सोर्स है, वहाँ से आप पूरा डिटेल सॉल्यूशन देखो और तीनों का क्लासीफाई कर लो, जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी और आपका साइंस एंड टेक हो गया, करंट अफेयर हो गया, और सबके क्वेश्चन देख लो कि इतना क्वेश्चन इससे आए थे, उसमें मेरा कितना सही कितना गलत हो रहा। उसके बाद आप सेक्शन आइडेंटिफाई करो कि आपका हिस्ट्री कमज़ोर है या ज्योग्राफी कमज़ोर है या फिर इकोनॉमी कमज़ोर है, पॉलिटी कमज़ोर है या करंट अफेयर कमज़ोर है। फिर अगर ये सब चीज़ें हैं उसके बाद आपको ये देखना है कि आपका किस तरह गलती हो रही है। जैसे कि अगर आपका फैक्ट रिलेटेड गलती हो रही तो बहुत बड़ा इशू नहीं है, आप अगर फैक्ट पढ़ लोगे, रट लोगे तो नेक्स्ट एग्जामिनेशन में आप सक्सीड कर लोगे। लेकिन अगर आपकी गलती कॉन्सेप्ट रिलेटेड है तो आपको बेसिक बुक्स को फॉलो करने होंगे, एनसीईआरटी को फिर से पढ़ो, उसको अच्छे से थॉरली रिवाइज करो और अपने जो कॉन्सेप्ट है उसे क्लियर करो, क्योंकि अगर बेसिक से ही गलती हो रही तो आगे के EXAM में भी आपको मुंह की खानी पड़ेगी, वहाँ पे सिलेक्शन नहीं होगा। इसलिए अभी टाइम है कि सबसे पहले एक दिन लो, आइडेंटिफाई करो प्लस पॉइंट माइनस पॉइंट, जिस जिस पोर्शन में नंबर कम हो रहे हैं, जिस जिस में आपके मार्क्स कट रहे हैं, उस पर विशेष करके फोकस करो। और तीनों का जब सीडीपीओ का एनालिसिस कर लो, बीपीएससी का कर लो और यूपीपीसीएस का, तीनों का करके आपको पता चल जाएगा आपका कौन सा टॉपिक कमज़ोर है और किसके चलते आपका प्रीलिम्स रुक रहा है। उसके बाद इस पर काम करना शुरू कर दो। अगर कॉन्सेप्ट में प्रॉब्लम है तो एनसीईआरटी पढ़ो, और अगर फैक्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है तो फैक्ट के लिए करंट अफेयर या फिर और जो भी फैक्ट है उसको रटना शुरू करो। और रटने से कुछ काम नहीं होगा, टेस्ट सीरीज दो, प्रैक्टिस करो, सेट मारो, उसी से फाइनल सिलेक्शन होगा। कुल मिला के कहना यह है कि रोने और सोने का समय नहीं है, एक डबल एनर्जी के साथ फिर से जागो, भागो और कंपटीशन की दौड़ में लग जाओ।